फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल Creative Learning Center में। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं, और ये जो सीरीज हमारा चल रहा है ये फोटोशॉप में Special Effects का सीरीज चल रहा है। तो इसमें मैं आपको आज बताने वाला हूं कि आप कैसे एक 2D image से, यानी कि फ्लैट इमेज को यूज करके कैसे आप कोई 3D platform बना सकते हो। इनफैक्ट आप कैसे पर्सपेक्टिव और डिस्टॉर्ट को अपने वर्किंग फाइल पे यूज कर सकते हो। तो चलिए देखते हैं। ओके, सो ये अभी हमारे पास ये फाइल खुला हुआ है और हमें बनाना है वो प्लेटफॉर्म। सो, अभी इसमें करना क्या है अपने को कि सबसे पहले तो मैं ये जो इमेज है इसकी साइज थोड़ा सा ठीक कर लेता हूँ। जैसे इसकी विड्थ जो 16 है और ये है 12, मैं इसको कर लेता हूँ 20। इसकी विड्थ मैं कर लेता हूँ 20 और मैं इसको रखता हूँ 12। तो ये थोड़ा सा मुझे ऐसा वाइड में चाहिए। अभी हमने इस इमेज को ले रखा है तो इसे मुझे उस 3D platform के लिए यूज करना है। अभी मैं यहाँ पे आया और इसको कंट्रोल टी करके मैंने इसको छोटा कर लिया, ठीक है। मैं इसको कॉपी करूंगा। अभी देखो यहाँ पे आपको ज्वाइंट जैसा दिख रहा होगा, तो आप इस पर कंट्रोल टी करके राइट क्लिक कीजिए और इसको कर लीजिए फ्लिप हॉरिजॉन्टल। और आप देख रहे हैं अभी आपको पता ही नहीं चलेगा कि ये एग्जैक्टली यहाँ पे ज्वाइंट हुआ है कि नहीं। दोनों लेयर को सिलेक्ट करिए और press control E to merge this one. अभी अपने को क्या करना है, अभी अपने को करना है ऐसे right click and use perspective. और आप ये देखो इसे मुझे पर्सपेक्टिव में बनानी है, तो मैं यहाँ पे ऐसे पर्सपेक्टिव लेकर आपको एक कॉर्नर को सिर्फ मैं ऐसे बड़ा करूंगा और दूसरा कॉर्नर अपने आप, यानी कि ये पर्सपेक्टिव टूल है जिससे आप पर्सपेक्टिव क्रिएट कर सकते हैं। तो ये देखिए मैंने ऐसे क्रिएट कर लिया, राइट। अभी मैं इसको कंट्रोल टी करता हूं और कंट्रोल टी करके मैं थोड़ा सा इसको बड़ा कर लेता हूं इधर से, ताकि ये यहां तक ऐसे हो जाए। Okay, now see this kind of. So ये देखिए हमारा यहाँ पे ये ऐसा हो चुका है। अभी यहाँ पे इसको पूरी तरीके से 3D में लुक देने के लिए अभी मैं यहाँ पर एक छोटा सा रेलिंग टाइप का बनाऊंगा। तो मैं यहाँ से एक जस्ट यहाँ से एक पीस कट करूंगा, इसे सिलेक्ट करके मैंने इसको कट कर लिया और मैं यहाँ पे ले आता हूँ। और ये देखिए ये यहाँ पे लग चुका है। आप इसको कंट्रोल टी कर लें और इसको ऐसे छोटा कर लें थोड़ा।
ऐसे। बट देखिए ये बहुत ही आपको फ्लैट दिख रहा होगा, see it's looking very flat. अभी हम क्या करेंगे, कंट्रोल टी और इसको यहां पे ऐसे कर लेंगे, control T, right click, again perspective, see ये देखिए हो गया। उसके बाद आप यूज कीजिए डिस्टॉर्ट और इसको आप थोड़ा सा नीचे कर दीजिए, ये देखिए। लेकिन अभी भी ये आपको 3D इफेक्ट नहीं दे रहा है। रीजन क्या है? रीजन ये है कि दोनों का कलर एकदम सेम है। तो मैं नीचे वाले लेयर को एक बार फिर से सिलेक्ट करूंगा, इस वाले लेयर को सिलेक्ट किया, प्रेस करेंगे कंट्रोल एल फॉर लेबल और इसको थोड़ा सा डार्क कर देंगे। सी अभी आप बस इतना ही से आपको समझ में आ जाएगा। ये देखिए आपको 3D platform बन के ये तैयार है। And now I will use this image behind the platform, ऐसे कंट्रोल टी कर लीजिए और आप इसको यहाँ पे ऐसे लगा दीजिए। ये देखिए अभी मैं इसको सिलेक्ट करता हूँ और इसको आप थोड़ा सा छोटा भी कर सकते हैं, ऐसा नहीं है, आप इसको ऐसे थोड़ा सा छोटा भी कर लीजिए। See and now it's looking perfect. Control T करेंगे, ये देखिए, और आपको इसको जितना छोटा बड़ा जो भी जैसा दिखाना है आप दिखा सकते हैं। ये देखिए, सो ये मैं जनरली ऐसे दिखाऊंगा बिकॉज ये छत जैसा बना हुआ है, रूफ टाइप का, तो यहाँ से ये ऐसा ही दिखेगा। अब इसको मैं थोड़ा नीचे कर लेता हूँ और भी अच्छे से, और ये रहा आपका scene. So look, this is completely looking like a 3D roof. नहीं, ये देखो आपको एक 3D के रूफ जैसा ये आपको यहाँ पे फीलिंग दे रही है। अभी मैं इन दोनों को सिलेक्ट करता हूँ, कंट्रोल ई करता हूँ और मैं इसको कंट्रोल टी करके मैं इसको थोड़ा सा ऐसे छोटा कर लेता हूँ। आप कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। और आप इधर से, लेकिन इधर से नहीं होगा बिकॉज हमारा वो छोटा हुआ है। अभी देखिए, और ये पूरी तरीके से आपका बन चुका है। अभी हम यहाँ पे चाहें तो थोड़ा सा कलर यूज कर सकते हैं, लाइक मतलब थोड़ा सा करेक्शंस वगैरह बना सकते हैं इसको। सी, तो इस तरीके से आप यहाँ पे इजीली कोई भी 3D platform आप बना सकते हो, वो भी फ्लैट इमेज से। सो ये काफ़ी फ्लैट इमेज था जिसको यूज करके हम लोगों ने यहाँ पे ये चीज़ बनाया है। ओके सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नए इफेक्ट्स के साथ। सो, तब तक के लिए आप हमारे वीडियो देखते रहिए और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, happy learning and thanks for watching.